तो जेहन दोस्तों स्वागत करते हैं आपका एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ट्रेन नमबर 12455 and 12456 के बारे में के इस ट्रेन की सुरुआत कब क्यूं और कैसे हुई तो आपको हिस्ट्री बताने वाले हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं सुरू तो दोस्तों ट्रेन नमबर 12455 दिली सराह रोलास चलकर बीकानेर के बीच में चलती है वाया बठिंडा श्री गंगानगर के रास्ते दोस्तो इस ट्रेन से पेले एक ट्रेन चलाई गई थी दिली सराय रोला से स्रीगंगा नगर के बीच में AC सूपरवास्ट एक्सप्रेस क्योंकि उन दिनों सूरतगर के बीच में जो मिटर गेज का सक्सन था उसको ब्रोल गेज में किया जारा था तो इसलिए दोस्तो उस ट्रेन को सिरिगंगा नगर तक चलाए गया था और दोस्तो जो AC सुपरवाश्ट एक्सप्रेस थी उसको रैक मिला था अपना पुराना राजधानी वाला ICF रैक और फिर दोस्तो कुछ समय बाद उस ट्रेन को बंद कर दे गया और उसकी जगह पर सेम टाइम में ट्रेन नमबर 12455 की सुरुवात की गई चार जनवरी 2011 को दिली सराय रोला से वाया श्री गंगा नगर से रचते भी कानेर के बीच में क्यूंकि दोस्तो तब तक जो श्री गंगा नगर से सूरत गड़वाला मीटर गेज सेक्षन था उसको भी ग्रोड गेज में बदल दिया गया था और दोस्तो शुरुवाती दिनों में इस ट्रेन को ICF REC के साथ चला गया था और बाद मैं इस ट्रेन को LHB कर दिया गया तो अब बर्दमान में ये LHB REC के साथ चलती जिसमें आपको जर्नल, स्लीपर, 3C, 2C के साथ साथ आपको उसमें 1C की वी सुथा मिल जाएगी दोस्तों वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करना कोमेंट करना और चैनल को भी सस्क्राइब कर लेना क्योंकि आगे भी हम इसी प्रकार की वीडियो लाते रहेंगे तो फिर मिलेंगे किसी और नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन